हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Naveen Ailawadi, pulmonologist and respiratory physician, आज आपके सामने एक न्यू वीडियो लेकर के आया हूँ, nasal spray. तो मेरे पास लगातार पेशेंट्स पूछ रहे थे कि इस nasal spray को यूज़ कैसे करना है। अगर आप इसको ठीक से प्रयोग नहीं करेंगे तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं, दवाई गले में भी आ सकती है, ब्लीडिंग भी हो सकती है और फ़ायदे की जगह नुकसान भी हो सकता है। तो इनसे बचने के लिए क्या करना है, इसको सही से कैसे लेना है, ये आज अब मैं आपको बताऊंगा। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि इसको पहले मैं आपको लेने का तरीका बताऊंगा खुद अपने ऊपर लेकर के, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसको लेने के दौरान क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। क्योंकि जब आपको ये चीज़ क्लियर होंगी आप इसको अच्छे से ले पाओगे, दवाई पूरी अंदर जाएगी और आपको आराम मिलेगा। तो आज का ये वीडियो शुरू करते हैं फ्लूटी फ्लो nasal spray, क्योंकि मेरे पास जो डिवाइस है उसका नाम है फ्लूटी फ्लो। इसके अंदर फ्लूटिकासोन नाम की दवाई है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले ये एक nasal spray है, इसके अंदर तीन पार्ट है। पहला पार्ट है डस्ट कैप, जो इसको डस्ट से बचाती है। दूसरा पार्ट है nozzle and cap, nozzle and cap ये दूसरा पार्ट है। और तीसरा पार्ट है ड्रग चैम्बर, जो कि नीचे एक कांच की शीशी है छोटी, जिसके अंदर दवाई लोडेड है। आप यहाँ से देख सकते हैं ये दवाई है इसके अंदर। तो आइए मैं आपको बताता हूँ इसको कैसे लेना है। सबसे पहले आपको इसको दो फिंगर ऊपर टिप पे लगा के, थंब नीचे लगा के इसको शेक करना है चार से पाँच बार। शेक करने के बाद आपको ये डस्ट कैप हटानी है। दो फिंगर के माध्यम से इसको ऐसे पकड़ना है अंगूठे से नीचे, और जौन सी नाक में दवाई डालनी है उसके अपोजिट वाली नाक आपको बंद रखनी है ऐसे। आपका जो हेड है वो इसमें स्ट्रेट रहना चाहिए, ज़्यादा पीछे नहीं करना है, स्ट्रेट रखना है। और ये जो नोज़ल की डायरेक्शन है ये आपकी लेटरल होनी चाहिए, मतलब सेंटर की तरफ ना हो, जो हमारा नेज़ल सेप्टम होता है इसकी तरफ डायरेक्शन ना हो ऐसे। और जो बीच में हो यहाँ पे होल होता है इसकी तरफ भी ना हो, हल्का सा लेटरल हो। ये जो लेटरल वाल होती है जो बाहर की तरफ है, सेंटर की तरफ भी नहीं होना चाहिए और मिडली इस तरफ भी नहीं होना चाहिए। लेटरली यानी कि बाहर की तरफ डायरेक्शन आपको ऐसे करनी है, ये परफेक्ट डायरेक्शन है अगर आप लेफ्ट नोज में यूज़ कर रहे हैं तो। राइट में यूज़ कर रहे हैं तो ये डायरेक्शन परफेक्ट है। तो मैं आपको लेकर के दिखाता हूँ। इसको अपनी दोनों फिंगर्स के माध्यम से कैप के ऊपर होल्ड करना है और इसको अगर आप पहली बार ले रहे हैं तो चेक कर लेना है कि इसमें से दवाई निकल रही है या नहीं निकल रही है। आइए मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। ये आपने देखा दवाई शावर की फॉर्म में बाहर निकलती है, ये आपने चेक कर लिया इसको। इसके बाद आपको सीधे खड़े रहना है, और दवाई लेटरली जानी चाहिए, जैसे मैंने आपको अभी बताया। और इसको अंदर डाल के ज़ोर से सांस नहीं लेना है, नहीं तो दवाई सारी आपके गले में पहुंच जाएगी और गले में जा कर के ये इरिटेशन कर सकती है और आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो बस स्प्रे करके हल्का सा ही सांस लेना है, ऐसे इतना ही स्निफ करना है, इससे ज़्यादा स्निफ नहीं करना है। तो देखिए कैसे लेना है। राइट नोस्ट्रिल बंद करी, नोज़ल को नाक के अंदर डाला और स्प्रे किया, बस ये एक पफ आपने लेफ्ट नोस्ट्रिल में ले लिया। इस प्रक्रिया को दोहराना है अगर आपने राइट नोस्ट्रिल में भी डालना है तो। तो ये दवाई अंदर चली गई है। जैसे आपके डॉक्टर बताएं, सुबह शाम जोन सी नाक में डालने को बताएं या दोनों में बताएं, वैसे ही इसका प्रयोग करना है। अब मैं आपको बताता हूं कि क्या काम करना है और क्या नहीं करना है जब आप इसको लेंगे, किन किन बातों का ध्यान रखना है। क्या काम करने हैं, इसको अच्छे से शेक करना है, दवाई को चेक करना है और एक चेक पफ देना है जो कि फाउंटेन के फॉर्म में बाहर आएगा। जो नेज़ल होल है सेंटर में, उसकी तरफ दवाई नहीं होनी चाहिए, सेप्टम की तरफ नहीं होनी चाहिए, नहीं तो सेप्टम पे दवाई कई महीनों तक लग करके सेप्टम में साइड इफ़ेक्ट्स भी कर सकती है, नेज़ल सेप्टम में परफोरेशन तक भी हो जाते हैं कभी कभी, तो इसका ध्यान रखना है। लेटरली रहनी चाहिए, लेटरल डायरेक्शन। इसके माउथ को आपने लेने से पहले और लेने के बाद रुमाल से क्लीन करना है और इसको लेने से जस्ट पहले हल्का सा आप नेज़ल ब्लो आउटसाइड कर सकते हैं, नोज़ को बाहर नहीं निकालेंगे और जो है हल्का सा बस ब्लो करके फिर इसको यूज़ करना है। और इसकी जो टिप को क्लीन करना है अच्छे से लेने और लेने के बाद में, जिससे इस पर डस्ट ना लगी रहे, और कैप को अच्छे से बंद करके रख देना है। और 30 डिग्री सेंटीग्रेड पे इसको स्टोर करना है। इसको आपने फ्रिज में नहीं रखना है, सनलाइट में नहीं रखना है, नहीं तो दवाई ख़राब हो सकती है। 30 डिग्री सेंटीग्रेड पे रखना है, फ्रिज में नहीं रखना है। क्या काम आपने नहीं करने हैं, ज़ोर से सांस नहीं लेना है, बहुत हल्का सा स्निफ करना है, बच्चों की पहुंच से सनलाइट से दूर रखना है, फ्रिज में स्टोर नहीं करना है, डस्ट से दूर रखना है। और इसको आपने शेयर नहीं करना है, एक पेशेंट से दूसरे पेशेंट में शेयर नहीं करना है। आपने एक पेशेंट के लिए ये एक ही है, अगर दूसरे पेशेंट को ज़रूरत है तो दूसरा आप परचेज कर लें, इसको शेयर ना करें एक पेशेंट से दूसरे पेशेंट के बीच में। नो, दवाई आपके थ्रोट में नहीं जानी चाहिए। आपने हल्का सा इनहेल करना है, हल्का सा इनहेल करना है और आपके थ्रोट में दवाई नहीं जानी चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है। और इनर साइड पे ये नेज़ल सेप्टम की तरफ दवाई नहीं जानी चाहिए, लेटरली रखना है।
तो मैंने आज आपको ये nasal spray अच्छे से बताया है, खुद लेकर के दिखाया है अपने ऊपर, और इसमें किन किन बातों की सावधानी रखनी है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, ये सब मैंने आपको समझाए हैं। आई होप फ्रेंड्स आप आज आपको ये वीडियो पसंद आई होगी फ्लूटी फ्लो nasal spray पे। तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और मैंने नीचे अपना एड क्लिनिक का एड्रेस भी दिया हुआ है, ये चेस्ट एंड टीबी सेंटर है मेरा Adarsh nagar में Delhi में, तो उस एड्रेस पे आप आ सकते हैं और नीचे दिए गए नंबर पे कॉल करके मेरे को दिखाने के लिए appointment ले सकते हैं। Thank you.